हेलो फ्रेंड्स, वीडियो एग्जाम्स के लिए इस प्रैक्टिस सेशन में आप सभी का स्वागत है। और हम इसमें प्रैक्टिस करेंगे हिंदी के, जो कि ये होगा पचास क्वेश्चन का। और इसमें अगर देखा जाए तो उन्नीस प्रैक्टिस सेट हो चुका है। आज का ये बीसवां प्रैक्टिस सेट होगा जिसमें पचास क्वेश्चन हिंदी के हम लोग देखने वाले हैं। और ख़ासकर ये वीडियो एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है जिन लोगों का पेपर लगा है। और ये अब मान के चलिए कि वीडियो एग्जाम्स जो होने वाला है वो जल्द ही होने वाला है, मार्च या अप्रैल तक हो जाएगा, क्योंकि आयोग के द्वारा जो है बजट मांगा गया था वीडियो एग्जाम्स कराने के लिए, तो वो जो है बजट अब जो है सर, राज्य सरकार के द्वारा प्रदान कर दिया गया है। तो अब जल्द से जल्द आपको जो है नोटि आए, नोटिस आएगा कि वीडियो एग्जाम्स इस तारीख को होगा। तो फटाफट जो लोग तैयारी नहीं कर रहे हैं वो भी तैयारी कर, करना स्टार्ट कर दिए, और जो कर रहे हैं वो बेहतर तरीके से और अपने तैयारी को जो है करना स्टार्ट करें। तो चलिए इस वीडियो को देखते हैं। प्रैक्टिस सेट नंबर ट्वेंटी, इसके पहले उन्नीस प्रैक्टिस सेट हो चुका है हिंदी का, और इसका जीएस का पचास सॉरी तीस प्रैक्टिस सेट कंप्लीट हो चुका है पचास पचास क्वेश्चन के। तो आप लोग चैनल पर पेज पर जाइए, आपको वहाँ से उसका वीडियो लिंक जो है प्लेलिस्ट भी बना दिया है, तो वहाँ से आपको उसका जो है मिल जाएगा, तो देखिएगा ज़रूर। चलिए पहला क्वेश्चन अगर हम देखें तो एक से चार तक क्वेश्चन जो हैं वो गद्यांश को पढ़ के इसका आंसर देना है, तो गद्यांश को पढ़िएगा आप लोग। हम क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पहला क्वेश्चन है, बच्चे का कमीज हिलाना जो है व्यक्त करता है बच्चे की क्या, यानी कि बच्चे की क्या व्यक्त करता है जो अगर बच्चा कमीज हिलाता रहता है, यानी कि ये इस गद्यांश में आप पढ़ेंगे तो उसमें चीज़ें दी हुई हैं। तो वो अगर बच्चे का कमीज हिलाना व्यक्त करता है बच्चे की सूझबूझ को, ठीक है। तो करेक्ट आंसर इसका ए पार्ट हो जाएगा, क्योंकि अगर आप पढ़ेंगे गद्यांश को तो ये आंसर निकल के आएगा। अगला प्रश्न भी इसी गद्यांश से है, रेलवे ड्राइवर को क्रोध क्यों आया, इसका आंसर क्या होगा। तो अगर आप जब गद्यांश को पढ़ेंगे तो इसका आंसर निकल के आएगा, बच्चे की ज़िंदगी का सवाल था, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा, बी पार्ट इसका करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बच्चे ने घड़ी क्यों देखी, इसमें इसका आंसर क्या होगा। तो बच्चे ने जो है रेल के आने के समय हो रहा था, इसलिए बच्चे ने घड़ी देखी थी इस गद्यांश के अनुसार, तो आंसर बी पार्ट इसका करेक्ट है। टूटी पटरी को देखकर ड्राइवर के मन में बच्चे के प्रति क्या आया होगा। तो टूटी पटरी को देखकर ड्राइवर के मन में बच्चे के प्रति अगर देखा जाए तो शाबाशी देने का भाव आया होगा, तो आंसर इसका सी पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन अब देखते हैं, ग्रामर से है, निम्न में से दीर्घ स्वर कौन सा है। तो दीर्घ स्वर, लघु स्वर, प्लुत स्वर, संयुक्त स्वर, ये सभी स्वरों के बारे में अगर आप जब देखेंगे इसके प्रीवियस जितने भी प्रैक्टिस सेट हुए हैं उसमें कहीं ना कहीं आया है, तो इसका जो है बातें हो चुके हैं, डिस्कशन हो चुका है। तो इसमें अगर हम बात करें तो दीर्घ स्वर जो आएगा वो जो है अ आएगा, और जो कि डी पार्ट में दिया गया है, एक्चुअली ये संयुक्त स्वर के अंतर्गत आता है, ठीक है। संयुक्त स्वर में ओ और औ दो आते हैं, और दीर्घ स्वर की अगर हम बात करें तो तीन स्वर आते हैं, बड़ा आ, बड़ी ई और बड़ा ऊ, ठीक है। ये दीर्घ स्वर के अंतर्गत आते हैं, लेकिन ऑप्शन में औ दिया गया था तो औ आप लगाइएगा। और ये जितने हैं छोटा आ, छोटी ई और छोटा उ, ये तीनों ऑप्शन ये कि कौन से स्वर आते हैं, ये सब लघु स्वर के अंतर्गत आते हैं। तो इस तरीके से लघु स्वर, दीर्घ स्वर, संयुक्त स्वर, प्लुत स्वर, ये सब आपको आना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, निम्नलिखित में से ऊष्म व्यंजन कौन सा है? इनमें से ऊष्म व्यंजन की बात करा, इसमें से कौन सा है, ठीक है, ये बताइए। इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऊष्म व्यंजन। तो इसमें देखिए अगर हम इसमें बात करें ऊष्म व्यंजन की तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऊष्म व्यंजन इसमें से सा हो जाएगा, जो कि सी पार्ट में दिया गया है। इसके अलावा तीन और ऊष्म व्यंजन होते हैं, यानी कि टोटल कितने होते हैं? तो टोटल चार ऊष्म व्यंजन होते हैं। एक पहला होता है शा, इस ये वाला सा होता है, ठीक है, शलजम वाला सा होता है, और इसके बाद एक ये सा होता है, और इसके बाद एक ये सा होता है, और इसके बाद एक और हा होता है। तो ये चारों जो वर्ण है, व्यंजन है, ये चारों क्या है? ऊष्म व्यंजन के आते हैं। पहला वाला सा जो है ये तालव्य व्यंजन के अंतर्गत आता है, और दूसरा वाला सा जो है ये मूर्धन्य के अंतर्गत आता है, और तीसरा वाला जो सा है ये दंत सा, दंत के अंतर्गत आता है, दंत मतलब व्यंजन के, और हा जो आता है ये कंठ उच्चारण के अंतर्गत आता है, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा, कभी कभी ये भी पूछ लिया जा सकता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से अल्प प्राण व्यंजन कौन सा है? अल्प प्राण व्यंजन की अगर हम बात करें तो देखिए इसमें अगर आंसर की बात करेंगे तो करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा डी पार्ट जा। अब अल्प प्राण व्यंजन जो होते हैं कौन कौन से होते हैं? तो देखिए जो वर्ग दिया गया है वर्ण के वर्ग में, जैसे कि का वर्ग है, खा वर्ग, सॉरी का वर्ग है, चा वर्ग है, ठीक है, इस तरीके से वर्ग जो दिया गया है बनाया गया है, और इसके अलावा टा वर्ग, ता वर्ग और पा वर्ग, ठीक है। तो उसमें क्या होता है कि वर्ग का पहला पहला अक्षर और तीसरा अक्षर यानी कि जो विषम पद पर आता है और पांचवा अक्षर, वो सब अल्प प्राण व्यंजन के आते हैं, ठीक है, अल्प प्राण व्यंजन होते हैं, पहला तीसरा पांचवा। <clears throat> अब जैसे का वर्ग अगर लेते हैं तो इसमें का खा गा घ अंगा इतने अक्षर हैं, तो इसका पहला वर्ग जो पहला होगा अक्षर वो हो जाएगा का, और तीसरा होगा गा, और पांचवा जो होगा वो अंगा होगा। तो इस तरीके से ये तीनों क्या आ जाएंगे, ये अल्प प्राण व्यंजन के अंतर्गत आ जाएंगे। इसी तरीके से जब चा वर्ग लेंगे तो उसमें चा छ ज झ इया आएगा, और उसमें अगर देखा जाएगा तो कौन कौन सा अल्प प्राण आता है, तो उसमें से पहला और तीसरा हो जाएगा जा, और इसके बाद पांचवा होगा इया। तो इस तरीके से ये चा वर्ग में तीन अक्षर जो होंगे वो क्या हो जाएंगे, वो हो जाएंगे जो है अल्प प्राण व्यंजन, ठीक है। और इसी प्रकार अब ऑप्शन में अगर देखा जाए तो जा दिया गया था, तो इसलिए आपका आंसर क्या हो जाएगा, जा ही हो जाएगा, ठीक है। और इसके अलावा अगर पूछा जाए टा वर्ग की बात तो ट ठ ड ढ अ आता है, उसमें तीन जो होते हैं पहला तीसरा, पहला तीसरा और पांचवा जो व्यंजन होगा वो ये ट ड अड़ा होगा, जो कि ये अल्प प्राण व्यंजन के अंतर्गत आएगा, ठीक है। इसके अलावा ता वर्ग में ता था दा धा ना आते हैं, और ता और दा और ना ये तीन अक्षर जो हैं ये अल्प प्राण व्यंजन के अंतर्गत आएगा। इसके अलावा पा फा बा भा मा होता है तो पा बा और मा ये पहला तीसरा और पांचवा अक्षर बनेगा पा वर्ग में, जो कि अल्प प्राण व्यंजन के अंतर्गत आएगा। और इन सभी के अलावा या र ला वा ये चार अक्षर जो हैं, चार व्यंजन जो हैं, ये भी अल्प प्राण व्यंजन के अंतर्गत आते हैं। तो इतने सारे अक्षर हैं जो अल्प प्राण व्यंजन होते हैं, जो कि आपको याद होना चाहिए। अब इसमें ऑप्शन में जा दिया गया था, कभी दे सकता है टा, कभी दे सकता है का, कभी दा, कभी ना, कभी पा, कभी बा, इस तरीके से पूछा जा सकता है, ठीक है। तो आपको जब कंसेप्ट मालूम होगा तभी आप वहाँ पे कर पाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
अगला प्रश्न निम्न से घोष वर्ण कौन सा है? घोष, अघोष, घोष जो होता है घोष और अघोष। अब इसमें से पूछा गया कि घोष वर्ण कौन कौन से होते हैं, तो देखिए घोष वर्ण की अगर हम बात करेंगे तो इसका पहले आंसर जान लीजिए। तो आंसर जो होगा इसका बी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। बा बा वर्ण जो है ये घोष होता है। अब घोष का क्या होता, कौन कौन से होते हैं? अब इसमें भी वर्ग का क्या होता है, प्रत्येक वर्ग का <clears throat> प्रत्येक वर्ग का तीसरा, चौथा और पांचवा, तीन चार पाँच ये वर्ण जो होते हैं ये घोष वर्ण के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। <clears throat> तो इसमें अगर देखा जाए पा वर्ग में तो पा फा बा भा मा आता है ना, तो यहाँ पे पा फा तो ये दो वर्ण हो गए। इसके बाद बा भा और मा ये तीन, ये अगला जो तीन अक्षर है ये क्या हो जाएंगे, ये ये घोष या घोष को ही सघोष कहते हैं, तो सघोष वर्ण हो जाएगा। और इसके अलावा अगर हम बात करें तो या रा ला वा जो है, या रा और ला वा ये चार अक्षर कौन से होते हैं, ये भी सघोष या घोष के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। तो प्रत्येक वर्ण का तीसरा चौथा पांचवा वर्ण प्लस या रा ला वा वर्ण जो है ये घोष अथवा सघोष व्यंजन होते हैं, याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से मूर्धन्य वर्ण कौन सा है? मूर्धन्य वर्ण इसमें से बात किया गया है, तो देखिए इसमें से अगर करेक्ट आंसर की बात करेंगे तो जो टा दिया गया है ये, ठीक है, टा ट ठ ड ढ ण, ये सब क्या होते हैं, ये मूर्धन्य वर्ण के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। तो करेक्ट आंसर आपका सी पार्ट इसमें हो जाएगा मूर्धन्य वर्ण। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से योग ऋण शब्द कौन सा है? तो योग ऋण इनमें से बताना है। करेक्ट आंसर की बात करेंगे योग ऋण के बारे में परिभाषा जो है पिछले, अगर हम बात करेंगे पिछले प्रैक्टिस सेट में तो उसके बारे में हो चुका है, पिछला प्रैक्टिस सेट जरूर देखिएगा। तो इसमें अगर देखें तो अगर देखेंगे इसका आंसर तो ए पार्ट हो जाएगा। कूटज जो होता है ये योग ऋण शब्द होता है, दो या दो शब्दों से बने जो शब्द होते हैं उनका तीसरा अर्थ निकले उन्हें जो है योग ऋण कहते हैं, तो आंसर ए पार्ट करेक्ट हो जाएगा। पावन का संधि विच्छेद पूछा गया क्या होगा, तो पावन का संधि विच्छेद होता है पव प्लस अन मिलकर बनता है पावन, जो कि सी पार्ट में दिया गया है। तो आपका आंसर इसमें करेक्ट जो होगा वो सी पार्ट हो जाएगा, पव प्लस अन। और एक किस संधि का ये उदाहरण है ये भी आप जान लीजिए, तो ये अयाद संधि का उदाहरण है। किस संधि का? अयाद स्वर संधि का उदाहरण होता है। आंसर इसका क्या होगा, सी पार्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कतर कतर ब्योंत में कौन सा समास? अब कतर ब्योंत के बीच में एक हाइपन आता है, यानी कि डंडी का निशान हो, जहाँ पे डंडी का निशान हो वहाँ पे द्वंद्व समास हो जाएगा, ठीक है। दंड समास, द्वंद्व समास, इस तरीके से इसको आप जान सकते हैं। तो यहाँ पे द्वंद्व समास हो जाएगा जो कि ए पार्ट में दिया गया है, ठीक है। द्वंद्व अब अगर कतर ब्योंत होता क्या, तो कतर ब्योंत मतलब कि काट कर अपनी आवश्यकता अनुसार कोई चीज़ को उपयुक्त बनाने की प्रक्रिया या भाव को क्या कहते हैं, कतर ब्योंत, यानी कि इसको एक शब्द में कह सकते हैं काट छाँट कर, ठीक है। अब इसमें क्या होता है, जो द्वंद्व समास होता है उसमें दोनों शब्द क्या होते हैं, सर्वना ओ सॉरी संज्ञा होते हैं, मतलब प्रधान होते हैं दोनों शब्द, और उनके बीच में क्या होता है, हाइपन लगा होता है, तो वो द्वंद्व समास के अंतर्गत आते हैं। तो करेक्ट आंसर ए पार्ट इसका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उन्मेष में उन्मेष में किस उपसर्ग का प्रयोग हुआ? ध्यान रखिए, उपसर्ग जो होता है मूल शब्द के पहले प्रयोग होता है और जो प्रत्यय लगता है वो मूल शब्द के बाद में लगता है। तो इसमें उपसर्ग बताना है उन्मेष, उन्मेष में कौन सा उपसर्ग लगा हुआ है? तो इसमें उद उपसर्ग लगा हुआ है जो कि बी पार्ट में लिखा हुआ है, तो बी पार्ट इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन निम्नलिखित में से प्रत्यय युक्त शब्द कौन सा नहीं है? प्रत्यय जो लगता है शब्द के बाद में लगता है। अब इसमें अगर देखेंगे बोली, भाषा, पिपासा और अंकुर, इसमें से किस शब्द में प्रत्यय नहीं लगा हुआ लास्ट में? तो इसका करेक्ट आंसर देखेंगे तो अंकुर में कोई प्रत्यय नहीं लगा हुआ, तो करेक्ट आंसर डी पार्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित शब्दों में से तद्भव शब्द बताइए। तद्भव शब्द की अगर हम बात करेंगे तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तद्भव जो दिया गया है वो गोसाई जो दिया गया है ये तद्भव शब्द है। इसका तत्सम क्या होता है? गोस्वामी। ठीक है, तो इस तरीके से आपका आंसर जो होगा वो ये पार्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से तद्भव तत्सम का कौन सा शब्द युग्म सही है इसमें से? तो अगर हम इसमें से सही तत्सम तद्भव तत्सम की बात करें तो पोथी पुस्तिका जो पुस्तक जो लिखा हुआ है या फिर इसको हम पुस्तिका भी होता है इसका, ठीक है, पोथी अथवा पुस्तिका, तो ये ये जो है आपका करेक्ट आंसर जो होगा वो बी पार्ट सही हो जाएगा। ठीक है, ये राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चाय किस भाषा का शब्द है? चाय जो शब्द होता है ये जो है ये अंग्रेजी सॉरी चीनी भाषा का शब्द होता है। चाय, चाय और लीची ये दो शब्द हैं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, याद रखिएगा। लीची और चाय जो है ये चीनी भाषा का, चीनी भाषा कौन सी है? मंदारिन, तो मंदारिन का ये शब्द है। ठीक है, मंदारिन एक लैंग्वेज का नाम है जो कि चीनियों के द्वारा बोला जाता है। तो चाय और लीची दो शब्द जो हैं वो चीनी भाषा के अंतर्गत आते हैं, तो आंसर ए पार्ट करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दशानन में कौन सा शब्द है? दशानन निम्नलिखित में से कौन सा शब्द है? तो दशानन की अगर बात करें तो देखिए इसका तीसरा अर्थ निकलता है रावण। रावण के पर दस आनन यानी कि दस सिर जिसके हों उसको क्या कहेंगे? रावण। तो इस तरीके से योग ऋण शब्द के अंतर्गत आ जाएगा। और योग ऋण की अगर हम बात करें इसका एक अन्य जो पहचान, तो जो जो शब्द बहुव्रीहि समास के उदाहरण है, ठीक है, बहुव्रीहि समास के जो शब्द उदाहरण होंगे वो सब योग ऋण शब्द होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से संज्ञा शब्द कौन सा है? इसमें से इसमें से संज्ञा शब्द की अगर बात बात करेंगे क्या होगा इसका आंसर? तो इसमें से दक्षिण जो शब्द लिखा हुआ है ये संज्ञा शब्द आता है, तो correct answer C part correct है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन चार विकल्पों से विकल्प का चयन करें जो सर्वनाम के भेद का सही विकल्प है। जिसको हमने बुलाया था वो आया, यहाँ पे कौन सा सर्वनाम प्रयुक्त किया गया है यह बताना है। तो यहाँ पे अगर देखा जाए तो यहाँ पे संबंधवाचक सर्वनाम बनाया गया है, तो आंसर इसका क्या हो जाएगा, प्रयोग किया गया तो आंसर बी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राम की गाय बहुत काली है, यहाँ पे वा, वाक्य में जो काली शब्द है वो क्या है? तो काली जो शब्द है ये क्या है? गाय की विशेषता बता रही है, तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा? सी पार्ट विशेषण। काली शब्द जो है ये विशेषण है, आंसर सी पार्ट यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, उठाना क्रिया का अकर्मक रूप क्या होता है? उठाना जो क्रिया है इसका अकर्मक रूप बताना है तो इसका होता है उठना। ठीक है, क्या होता है? उठना। निम्न में से अव्यय कौन सा शब्द है? अव्यय की अगर हम बात करें तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? उप उपयुक्त जो सभी हैं यानी कि स्थान पर के निमित्त और बढ़कर, ये तीनों शब्द अव्यय के अंतर्गत आते हैं, तो करेक्ट आंसर डी पार्ट हो जाएगा।
शाखा मृग का शब्द का पर्यायवाची बताना। शाखा मृग की अगर हम बात करें इसके पर्यायवाची की तो इनमें से देखा जाए तो वानर जो शब्द है ये शाखा मृग का पर्यायवाची हो जाएगा, ठीक है। अन्य पर्यायवाची की बात करेंगे तो बंदर भी होता है इसका पर्यायवाची शब्द, ठीक है। बंदर के बाद वानर होता है और इसके अलावा कपि होता है, इसके अलावा मरकट होता है, ठीक है। वानर कपि, कपीस, कपीस भी बंदर का पर्यायवाची होता है। तो इस तरीके से बंदर के पर्यायवाची हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भ्रांत का विलोम क्या होता है? भ्रांत के अगर हम विलोम की बात करें तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए पार्ट। निभ्रांत जो होता है ये निभ्रांत भ्रांत का विलोम होता है। वो स्त्री जिसका पति दूसरा विवाह कर ले, उस वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या कहेंगे? वो स्त्री जिसका पति दूसरा विवाह कर ले उसको हम एक शब्द में क्या कहेंगे? तो उसको कहेंगे अध्यूड़ा। क्या कहेंगे? अध्यूड़ा। करेक्ट आंसर जो होगा वो ए पार्ट राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अंक शब्द के अनेकार्थी शब्द समूह का चयन करिए इसमें से। तो अंक शब्द की अगर हम बात करेंगे इसमें से अनेकार्थी शब्द की, तो अंक मीन्स गोद होता है, अंक मीन्स एक संख्या भी होता है और अंक मीन्स अध्याय होता है एक। तो करेक्ट आंसर इसका बी पार्ट राइट हो जाएगा, ठीक है। हरि और हरि, हरि और हरि शब्द का सही अर्थ बताना इनमें से कौन सा सही हो जाएगा? तो एक हरि जो पहला लिखा हुआ है इसका अर्थ होता है विष्णु, और दूसरा जो हरि लिखा हुआ है वो हरे रंग की टाइप का होता है, तो इसका अर्थ होता है। तो इस तरीके से आपका आंसर ए पार्ट इसमें करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा इसमें से सही रूप से लिखा? उच्छृंखल जो लिखा उच्छृंखल, ये किस ऑप्शन में सही रूप से लिखा हुआ? तो ये लिखा हुआ उच्छृंखल जो वो डी ऑप्शन में लिखा हुआ सही रूप से, तो answer A sorry D part correct हो जाएगा। अगले क्वेश्चन में हमें बताना है वर्तनी की दृष्टि से कौन सा शब्द अशुद्ध है। इसमें से अगर देखा जाए अशुद्ध शब्द की तो उज्ज्वल जो लिखा हुआ है ये गलत लिखा हुआ है। उज्ज्वल जो लिखा जाता है वो दोनों दो जा होते हैं और दोनों आधा होता है। इस तरीके से उज्ज्वल कुछ लिखा जाता है जो कि शुद्ध रूप होता है। तो सी पार्ट में सिर्फ सिंगल जा लगा हुआ है इसलिए गलत है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, करण कारक किस वाक्य में इसमें से? राम को फल दो, वो कलम से लिखता है, यह राम की पुस्तक है, वृक्ष से पत्ते गिरते हैं, ठीक है। तो करण कारक का परसर्ग जो होता है वो क्या होता है? वो होता है से। अब से अगर की बात करें तो दो जगह आया है, एक तो है वो कलम से लिखता है, एक है वृक्ष से पत्ते गिरते हैं। तो एक और कारक होता है अपादान कारक। अपादान कारक का भी होता है से अपरसर्ग, लेकिन ये जो से होता है ये होता है अलग होने की स्थिति में। जब कोई वस्तु अलग हो रही हो, अलग होने का प्रतीत हो, तो वहाँ पर से जो होगा वो अपादान कारक होगा, और जहाँ पर जो है ये चीज़ें नहीं लागू हो रही वहाँ पे करण कारक होगा। तो अगर हम देखेंगे वो कलम से लिखता तो यहाँ पे कोई अलगाव की स्थिति नहीं पैदा हो रही है, तो आंसर आपका इसमें बी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर हम वृक्ष से पत्ते गिरते हैं, इसमें अगर देखा जाए तो पत्ता जो है वो वृक्ष से अलग होकर गिर रहा है नीचे, यानी यहाँ पर अलगाव की परिस्थिति पैदा हो रही है, इसलिए नीचे वाले डी वाले में अपादान कारक हो जाएगा। करेक्ट आंसर पूछा गया था करण कारक का, तो आंसर बी पार्ट करेक्ट हो जाएगा, वो कलम से लिखता है, इसमें जो है करण कारक है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से पुल्लिंग शब्द कौन सा है? चाहत, रंगत, मेहनत, आहार। इसमें से पुल्लिंग शब्द बताना। पुल्लिंग शब्द की बात करेंगे तो डी पार्ट हो जाएगा। चाहत, रंगत, मेहनत, ये सब क्या है? ये स्त्रीलिंग शब्द है, ठीक है।
तो अगर हम आंसर की बात करेंगे तो डी पार्ट हो जाएगा, आहार शब्द जो होता है यह पुल्लिंग शब्द होता है। अगले क्वेश्चन में हमें स्त्रीलिंग शब्द बताना है कौन सा है। हाथी, मोती, पानी, नकेल, इसमें से स्त्रीलिंगी क्या है? स्त्रीलिंग की अगर हम बात करेंगे तो इसमें डी पार्ट हो जाएगा, नकेल शब्द जो है स्त्रीलिंग है। बाकी मोती जो होता है ये पुल्लिंग शब्द के अंतर्गत आता है, ये एक्सेप्शनल है, ठीक है, क्योंकि कहा जाता है कि धातुएं जो होती हैं वो पुल्लिंग होती हैं सारे के सारे, लेकिन सॉरी धातुएं जो होती हैं स्त्रीलिंग होती हैं, लेकिन इसमें मोती जो है ये क्या होता है, ये पुल्लिंग होता है। हाथी भी पुल्लिंग होता है और पानी भी पुल्लिंग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चिड़िया शब्द का प्रयोग बहुवचन में क्या होता है? चिड़िया शब्द के बहुवचन की अगर हम बात करेंगे तो चिड़िया का बहुवचन चिड़िया होता है, जो कि ए पार्ट में करेक्ट दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित वाक्यों का पूर्ण वर्तमान को स्पष्ट करना है। इसमें से पूर्ण वर्तमान काल किसमें प्रयोग किया गया है, कौन से वाक्य में? तो अब हमारे पढ़ने का समय हो गया, तो इसमें प्रयोग किया गया, अब हमारे पढ़ने का समय हो गया, पूर्ण वर्तमान काल व्यक्त कर रहा है, तो करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा, ए पार्ट हो जाएगा, ठीक है। वह घूमने जा रहा है, ये कंटिन्यूअस है, ठीक है। वो पढ़ रहा था, ये पास्ट है। मैं बाहर जाऊंगी, ये फिर फ्यूचर में आ जाता है। तो इस तरीके से आपका आंसर जो होगा वो ये पार्ट इसमें करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तुझसे उठा नहीं गया वाक्य में वाच्य कौन सा है? वाच्य के बारे में अगर आपको पढ़ना है डिटेल में तो मैंने पिछले वाले प्रैक्टिस सेट में बताया, आप लोग जाइए वहाँ पर पढ़िए इसका पूरे बारे में, ठीक है। कर्तावाच, कृतवाच, कर्मवाच, भाववाच्य के बारे में आप लोग जब उसको देखेंगे तो आपको जो है कहीं परेशानी नहीं होगी वाच्य पहचानने में। इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर हो जाएगा भाववाचक। मुझसे तुझसे उठा नहीं गया, यह भाववाच्य का उदाहरण है। आंसर इसका सी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जब पानी बरसता है तब मेढक बोलते हैं। जब पानी बरसता है यह कौन सा वाक्य है, ठीक है, इसमें बताना है। इस वाक्य में जब पानी बरसता है कौन से वाक्य किया, इसमें जब पानी बरसता है ये जो है किस किस प्रकार का वाक्य है, तो ये जो होता है क्रिया विशेषण उपवाक्य है। आंसर सी पार्ट इसका करेक्ट है। शुद्ध वर्तनी बताना है अगले क्वेश्चन में। इसमें अगर देखा जाए कृषांगी जो लिखा हुआ है किसमें शुद्ध रूप से लिखा हुआ, तो सी पार्ट जो लिखा हुआ है ये सही रूप से लिखा हुआ है, तो करेक्ट आंसर जो होगा वो सी पार्ट ही हो जाएगा। अगले प्रश्न में बताना है कि पुनरुक्त सूचक चिन्ह इनमें से कौन सा है। अब चिन्ह की बात याद करिएगा, इसको धनु ध्यान देकर पढ़ के जाइएगा, पूछा जा सकता है। तो पुनरुक्त सूचक जो चिन्ह है वो सी पार्ट में लिखा हुआ है, तो आंसर इसका सी पार्ट करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न में हमें मुहावरा बताना है, अर्थ आंख खुलना, इसका अर्थ क्या होता है? इसका अर्थ होता है ज्ञान होना, ठीक है, आंसर ए पार्ट हो जाएगा। कमर टूटने मुहावरा का अर्थ क्या होता है? कमर टूटना मीन्स निराश होना, आंसर इसका भी ए पार्ट करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, आसमान से गिरा खजूर पर अटका, लोकोक्ति का सही उपयुक्त अर्थ क्या है? तो इसके अगर हम आंसर की बात करेंगे तो पहला हो जाएगा एक, सॉरी बी हो जाएगा एक नई मुसीबत में पड़ना। क्या हो जाएगा? एक नई मुसीबत में पड़ना। आँख के अंधे गांठ के पूरे लोकोक्ति का सही अर्थ क्या होता है? तो इसका अर्थ होता है मूर्ख धनवान, ठीक है। आँख के अंधे गांठ के पूरे मीन्स मूर्ख धनवान।
यानी मूर्ख व्यक्ति धनवान है उसको कहेंगे आंख के अंधे गांठ के पूरे। अगला प्रश्न है, काव्य संबंधी रचनाओं का अनुवाद क्या कहलाता है? तो काव्य संबंधी रचनाओं का अनुवाद उसको क्या काव्य अनुवाद कहते हैं। आंसर जो है वह ए पार्ट सही है। बिहार की राजधानी पटना किस बिहारी बोली बिहारी बोली क्षेत्र में स्थित है? तो पटना क्षेत्रों में कौन सी बोली बोली जाती है? पटना क्षेत्र में जो है मगही भाषा या बोलियाँ बोली जाती हैं। तो करेक्ट आंसर सी पार्ट इसका राइट है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है सुपरविजन। सुपरविजन के लिए सटीक सही हिंदी अनुवाद क्या है? तो सुपरविजन के लिए हम पर्यवेक्षण इसका हिंदी में कह सकते हैं। तो ए पार्ट इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, खड़ी बोली की पहली रचना कौन सी है इसमें से? तो खड़ी बोली की पहली रचना जो है वो है नासिकेतोपाख्यान। आंसर जो होगा वो बी पार्ट हो जाएगा। इसके रचयिता कौन है? तो पंडित सदल मिश्र। उनका क्या नाम है? पंडित सदल मिश्र। और ये पहली हिंदी बोली की पहली खड़ी रचना है। ठीक है, खड़ी बोली की पहली रचना है नासिकेतोपाख्यान, जिसको जिसके रचयिता का नाम है पंडित सरल मिश्र, सॉरी सदल मिश्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रानी केतकी की कहानी इसके लेखक कौन है? तो रानी केतकी की कहानी के लेखक हैं इंसा अल्लाह खां। आंसर जो होगा वो ए सी पार्ट हो जाएगा। इंसा अल्लाह खां जो है ये रानी केतकी की कहानी के लेखक हैं। अगला क्वेश्चन है, कवि और उसकी रचना का कौन सा जोड़ा सही नहीं है? तो शिवराज भूषण भूषण के द्वारा रचित है, शब्द रसायन देव के द्वारा रचित है, परिमल सूर्यकांत त्रिपाठी के द्वारा जो है रचित है, और उद्धव शतक भारतेंदु हरिश्चंद्र जो कि गलत है। उद्धव शतक की रचना जो किया गया था उनका नाम था जगन्नाथ जगन्नाथ दास रत्नाकर। ठीक है, उनका क्या नाम था? जगन्नाथ दास रत्नाकर, जगन्नाथ दास रत्नाकर उनका नाम था। इन्होंने जो है उद्धव शतक लिखा था। अगला प्रश्न, आंचलिक रचनाएं किससे संबंधित है? आंचलिक रचनाओं की अगर हम बात करें तो क्षेत्र विशेष से संबंधित होता है। Answer A part sorry B part सही हो जाएगा। और ये था आज का ओवरऑल वीडियो जिसको हम लोगों ने देखा। वीडियो पसंद आया तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। ठीक है, तो वीडियो आज का यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं इसके नेक्स्ट एपिसोड में। तब तक के लिए thank you, नमस्कार।